दोस्तों, ट्रेडिंग के रिलेटेड आज एक गजब की चीज़ मेरे सामने आई है। जो चैट आप अभी आप देख रहे हैं, इस वीडियो को कंप्लीट देखना, हो सकता है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके बड़े-बड़े लॉसेस को बचा सकूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में सबसे बड़ा लॉस आज पहली बार मैं देख रहा हूँ, रियल लॉस मैं देख रहा हूँ। किसी ने मुझे सुबह ही मैसेज किया, इनका नाम है मुरली मोहन रेड्डी जी, जिन्होंने पहले मुझे एक स्क्रीनशॉट भेजा। मैंने सोचा ये फेक होगा या किधर का होगा। इसमें आप देख रहे हो कि छब्बीस लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतालीस रुपये का लॉस दिखाया जा रहा है, जिसका स्ट्राइक प्राइस है दोस्तों, यहाँ पर अगर आप इसको क्लियर देखोगे तो यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस क्या दिखाई जा रही है, नाइन्थ मार्च की 41,200 की पुट, यानी अभी प्रीवियस एक्सपायरी के दिन इनका इतना बड़ा लॉस हुआ है। आगे जब मेरी उत्सुकता बढ़ी, मैंने इनसे चैट किया, बात किया, तो यहाँ पर आप देखोगे तो अभी भी इनसे मेरी बात हो रही है, मैं अपने तरीके से इनको जो हैंडल कर सकता मैं करूँगा। मैंने कहा ये क्या है भाई, इन्होंने लिखा लॉस ऑन एक्सपायरी डो ब्रो। मैंने कहा इतना कैसे, इन्होंने लिखा, फिर इन्होंने एक स्क्रीनशॉट भेजा जिसमें इन्होंने बैंक निफ्टी का 17,200, मतलब इनकी जो क्वांटिटी है, आप यहाँ पर इनकी क्वांटिटी देख रहे हो 17,200 क्वांटिटीज के साथ ये एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पर इनकी सबसे बड़ी गलती पता है क्या दोस्त, यहाँ पर इन्होंने लिया तो एक सौ सत्तावन के भाव से था, लेकिन इसको इंतजार करते रह गए। ये इंतजार करना एक ट्रेडर या एक बिगनर के लिए होप ट्रेड सबसे गंदी आदत है। मैं भी आपको और भी पॉइंट्स यहाँ पर धीरे-धीरे डिस्कस करके बताऊंगा कि क्या होता है जब आप ट्रेडिंग को एज अ लग्जरियस बिजनेस की तरह ट्रीट करते हो, इसको ट्रीट करते हो कि आप ओवरनाइट सक्सेस यहाँ मिल जाए, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर नहीं करनी है। इन्होंने लिखा Wednesday carry bro because of Fed Powell speech but market not crashed on Wednesday. अब मैंने बार-बार आपको क्या कहा है कि जब बहुत ज़्यादा आपको निगेटिविटी की न्यूज़ हर जगह सुनाई देगी उस दिन मार्केट चढ़ता है। ये बात आपको बार-बार मैंने अपने वीडियो के माध्यम से संबोधित किया है, बार-बार बताया है। उसके बाद सो इन्होंने, मैंने इनको लिखा कि भाई कोई कैपिटल है आपका या कोई प्लान है रिकवर करने का, तो इन्होंने लिखा कि पूरी तरीके से पूरा का पूरा कैपिटल वाश्ड आउट हो चुका है। और इन्होंने दिया कि तीन मंथ के अराउंड अराउंड इन्होंने 35 लाख रुपए के आसपास लॉस कर लिए। इनका आप पीएनएल स्टेटमेंट भी यहाँ पर देख सकते हो, अडानी इंटरप्राइजेस की, अडानी का भी कॉल इन्होंने कुछ लिया है, वो आप कंसोल के अंदर देख सकते हो। तो मुरली मोहन रेड्डी सर का तीन मंथ के अंदर 35 लाख रुपए चले गए हैं। Present total loss of 1.3 crore in two account. मैंने, मैं मतलब मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। इसके बाद इन्होंने अपना ये भी दिया, बट ठीक है मैं इसको ओपन करके आपको नहीं दिखाऊंगा। इन्होंने पूरा लिखा कि 1.3 करोड़ 18 महीने में लॉस, बाप रे बाप इतना बड़ा अमाउंट लॉस किया। तो इन्होंने फिर मुझसे लिखा कि सर मैं आप मेरा अकाउंट अकाउंट हैंडल करो, बट मैं वो सारी चीज़ें उनको बोला कि भाई I don't handle any account और never advise to use this. तो अब मैं यहाँ पर आपको कुछ रीजन समझाता हूँ कि पहले तो ये समझो कि इनका लॉस कितना है। इनका लॉस है 1.3 करोड़ रुपीस। कितने दिन में? ये आपका लगभग लगभग थर्टीन्थ मंथ के आसपास इन्होंने 1.3 करोड़ के आसपास का लॉस किया है। अब इस लॉस को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि ये लॉस कैसे हुआ। देखिए जब भी आप शेयर मार्केट का नाम सुनते हैं तो शेयर मार्केट का नाम सुनते ही आप सबके दिमाग में ये आता है यार कि यहाँ एक लाख का दस लाख बन जाएगा, क्योंकि आपकी गलती नहीं है। जितने भी यूट्यूबर हैं या जितने भी बड़े बड़े प्लेयर हैं, उन्होंने आपको हमेशा यही दिखाया है कि अरे यार उसमें उसने दस लाख डाला था, आज उसकी वैल्यू एक करोड़ चल रही। कोई ये नहीं कहेगा कि यार कि उसने एक करोड़ डाला था, आज उसकी वैल्यू दस लाख चल रही। तो लोग निगेटिविटी हाइड करते हैं मार्केट के अंदर, हमेशा पॉजिटिविटी दिखाते हैं। बट आपको ये चीज़ समझना है कि जब तक आप इसको एज अ बिजनेस नहीं ट्रीट करोगे, बिजनेस के अंदर क्या होता है, सपोज करो यार आपने तीस लाख रुपए लगा के एक ज्वेलरी की शॉप खोली, ठीक है, आपने एक ज्वेलरी की शॉप खोली, बहुत अच्छे तरीके से आपने तीस लाख का फंड लगाया। अब आप बताओ कि आपको दिख रहा है कि यार फर्स्ट ईयर जो है आपने तीस लाख लगाया, लेकिन आपका टोटल जो कॉस्ट आ रहा है वो आ रहा है चालीस लाख रुपए, मतलब ऑपरेशनल कॉस्ट हो गया, रेवेन्यू से ज़्यादा आपने खर्चे कर दिए, यानी आपका जो Loss है वो टेन लाख का है। तो आप क्या करोगे, आप कहोगे यार चलो एक साल और वेट करते हैं। सेकेंड ईयर में आप देखोगे यार कि फिर आपका Loss जो है वो माइनस पंद्रह लाख आया। तो आप क्या करोगे, आप यही सिंपल समझोगे कि यार मेरे विपरीत मार्केट है, या मैं मार्केट को समझ नहीं पा रहा हूँ, या ज्वेलरी की मार्केट मेरी चल रही, आप इसको शट डाउन करोगे, है ना, शट डाउन करोगे, या फिर यहाँ पर क्यों न्यू ऑपरेशन के बारे में सोचने की कोशिश करोगे। सेम गोज विद ट्रेडिंग। अगर आपने सपोज करो कोई भी पुट खरीदा, कोई भी कॉल खरीदा, अब लोगों के दिमाग में क्या होता है कि मैं पहले तो मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि जब भी मार्केट वोलाटाइल हो, इस तरीके से हो, मार्केट के अंदर न्यूज़ बेस्ड ट्रेडिंग चल रही हो। अभी आप देखो दिसंबर महीने से लेके आज मार्च महीना आ गया है, कहीं पर आपको यूएस का फेड रिसेशन दिख रहा होगा, इन्फ्लेशन का न्यूज़ सुनाई दे रहा होगा, रेपो रेट का न्यूज़ सुनाई दे रहा होगा, अभी सिलिकॉन वैली बैंक का न्यूज़ सुनाई दिया, फिर अडानी का न्यूज़ सुनाई दिया, उसके बाद आ, उसके बाद एक कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टर क्या कुछ तो था, आ, उसने क्या कहा कि इंडिया डिप्लोमेट बनते जा रहा है धीरे धीरे, उसकी न्यूज़ सुनाई दी, फिर एफ I eyes भाग रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आप कभी भी ट्रेंड को समझ नहीं पाओगे कि किस दिन मार्केट ऊपर चला जाएगा और किस दिन मार्केट नीचे चला जाएगा। तो ऐसे वक्त में आपको अपने विचारों को, आपको अपने ट्रेडिंग को थोड़ा सा सुधारना पड़ेगा। जब तक आप ट्रेडिंग को सुधारोगे नहीं, जब तक आप ट्रेडिंग को एज अ बिजनेस नहीं समझोगे, तब तक यहाँ पर Loss होता रहेगा। तो क्या कर सकते हैं सौरभ भाई, या आने वाले लोग किस तरीके से समझ सकते हैं? देखिए, पहले तो जब भी आप ट्रेड करिए तो ट्रेडिंग हमेशा, जैसे सर ने क्या बोला कि भैया इनका पूरा का पूरा अकाउंट जो है वो वाइप आउट हो चुका है, वाश आउट हो चुका है, मतलब एक रुपया भी अब इनके पास नहीं बचा है। इसका जो मेजर रीजन क्या है जानते हो, यही लालच। लालच किसका? एक तो पहले Loss में हो रहा है तो पोजीशन ना कट करने का लालच कि भैया मैं तो पोजीशन नहीं काटूंगा, ये वाली लालच ना सबसे गंदी लालच होती है कि अब रिकवर करेगा, अब रिकवर करेगा। और दोस्तों मैं अगर कुछ भी आपकी ज़िंदगी में ऐड कर पा रहा हूँ, इस वीडियो से मैं कुछ भी आपको समझा पा रहा हूँ, तो एक लाइक एक कमेंट आपका मुझे चाहिए, सो that मुझे पता चले कि आप लोग यार ऐसी वीडियो से सीख भी रहे हो या अभी भी लालची दुनिया में बैठकर शेयर मार्केट स्टॉक मार्केट के अंदर ये सोच रहे हो कि रातों रात में करोड़पति बन जाऊंगा।
दूसरी चीज़ क्या है, सर ने सबसे बड़ी गलती क्या की, सर ने रिस्क रिवार्ड कुछ भी फॉलो नहीं किया। जैसे मान लो अगर मेरे को आप एक करोड़ रुपया दो, ठीक है, आप कहो कि सौरभ भाई ट्रेड करो, तो मैं जानता हूँ एक करोड़ में ना एक ट्रेड में सिर्फ और सिर्फ दस लाख रुपया लगाऊंगा। मुझे कोई भी आके कह दे कि भाई दस लाख से ऊपर लगाओ टारगेट ट्रेड में, स्कैल्पिंग के लिए चलो मैं मान लेता हूँ कि अगर मैं स्कैल्प कर रहा हूँ तो मैं बीस से तीस लाख रुपए यूज करूंगा, लेकिन अगर आप टारगेटेड ट्रेड कहोगे या ओवरनाइट ट्रेड करोगे, दस लाख से एक रुपया ज़्यादा मेरा हाथ नहीं जाएगा लगाने के लिए। ऐसे मार्केट में, ऐसे मार्केट में जहां कुछ भी हो सकता है, जहां रातों रात कुछ भी नई नई चीज़ें आ सकती हैं, जहां पर कोई किसी तरीके से पैसा डंप कर सकता है, पंप कर सकता है, तो आपका मेजर पॉइंट क्या होना चाहिए कि यार आप अपने कैपिटल को पहले डिप्लॉय करने की स्ट्रेटजी सीखो कि कितना लगाना है और एक रिस्क एक दिन में आप कितना ले सकते हो। अगर सर ने मान लो, जब सर ने यहाँ पर पैसा लगाया, अगर मान लो ये पाँच लाख पे काट देते पोजीशन, दस लाख पे काट देते पोजीशन, तो भी आज बचे रहते। ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली एक करोड़ का Loss इनका हो गया। इतना जो इन्होंने डेढ़ करोड़ का Loss किया है, डायरेक्टली नहीं है कि ऐसे तुरंत हो गया। इसको होने में पता है कैसे हुआ होगा, ये मैं आपको समझाता हूँ। इसको होने में पहले इनका दस लाख का Loss हुआ होगा, फिर बीस लाख का, फिर तीस लाख का, फिर चालीस लाख का, फिर पचास लाख का। अगर पचास लाख का भी ये काट देते हो तो अभी भी इनके पास पचास लाख बचता। बट वही रिकवरी लालच, होप, जब आप ट्रेडिंग होप में करते हैं ना तो आपके साथ ये चीज़ें एकदम पॉसिबल है। तो अभी क्या करना है, अभी सबसे पहले आप सब लोगों को Loss जिनका भी हुआ है उनके लिए मेरा सिंपल सा सजेशन ये है कि आपने जो भी Loss किया दोस्त, उस Loss को अब आपको भूलना पड़ेगा, है ना, क्योंकि जब तक आप भूलोगे नहीं तब तक आपकी नई साइकोलॉजी मार्केट के अंदर डेवलप नहीं होगी। दूसरी चीज़ क्या करनी होगी, प्रॉपर पहले लर्निंग लीजिए, प्रॉपर लर्निंग लीजिए। लर्निंग के लिए देखिए मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि लाइव बैचेज ज्वाइन करिए। लाइव बैचेज क्या करता है, आपको बेहतरीन तरीके से, जैसे मेरा लाइव बैच कल से स्टार्ट हो रहा है मंडे से, आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, उसको ज्वाइन करो, तीस दिन मेरे साथ बैठ के सीखो, समझो, फिर देखो आपकी ट्रेडिंग एबिलिटी कैसे बढ़ेगी। लर्निंग के बाद आप क्या कर सकते हो दोस्तों कि प्रॉपर रिस्क रिवार्ड के फॉलो करो। रिस्क रिवार्ड का मतलब कितना Loss लेना है, कितना प्रॉफिट। अगर मान लो मार्केट आपके विपरीत जा रहा है, मार्केट सपोज करो आपके अपोजिट जा रहा है, तो मार्केट अपोजिट जा रहा है तो एक कोशिश ये करना है कि जब भी मार्केट अपोजिट जाए तो प्रॉपर आपको एसएल ले लेना है। भले आपका एसएल थोड़ा बड़ा हो जाए, है ना, लेकिन आपको कभी भी वेट नहीं करना है। उसके बाद आप एक नया फ्रेश स्टार्ट करो। अगर आपका एक करोड़ का भी Loss है, आपका दो करोड़ का भी Loss है, आपका तीन करोड़ का भी Loss है, आपका चार करोड़ का, आपका पाँच करोड़ का, आपका दस करोड़ का Loss हो, मुझे उससे कोई खास मतलब नहीं है। लेकिन आपको क्या करना है, आप अगर मान लो आपका एक करोड़ का, जैसे इनका एक करोड़ का Loss है, तो इनको स्टार्ट कैसे करना चाहिए पता है, इनको स्टार्ट करना चाहिए बीस लाख कैपिटल से।
और 20 लाख कैपिटल से डेली टारगेट रखेंगे कि मुझे को पचास हज़ार से लेकर एक लाख तक बनाना है, ठीक है। और इसके लिए प्रॉपर हेज करें या सेलिंग करें या तो बाइंग करें। अब आप सोचो अगर ये ढंग से डिसिप्लिन फॉलो करेंगे तो इनको कितना दिन लगेगा। तो मान के चलते हैं एक महीने में 20 ट्रेडिंग डे है और 20 में से सर ने क्या किया, 15 ट्रेडिंग डे। इसके लिए देखो आपको प्रॉपर लर्निंग करनी पड़ेगी ये 15 डे प्रॉफिट के लिए। तो मान के चलता हूँ मैं कि 15 दिन में इन्होंने ऑन एवरेज, ये 15 डेज में इन्होंने ऑन एवरेज पचास हज़ार रुपये कमाए, ठीक है। तो इन्होंने कितना कमाया, सात लाख पचास हज़ार रुपये, इक्यासी दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख। और मान लो इन्होंने पाँच दिन मार्केट को लूज किए, ठीक है। एक एक चीज़ को ध्यान से देखोगे आपका काम हो जाएगा। पाँच गुणे पचास, ये हो गया आपका दो लाख पचास, पचास हज़ार रुपये, इक्यासी दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख। ओवरऑल जो इनका नेट प्रॉफिट होगा वो कितना हो जाएगा, सात लाख पचास हज़ार इन्होंने कमाया और दो लाख पचास हज़ार इन्होंने गवाया, तो इनका बन जाएगा आपके पास पाँच लाख का प्रॉफिट नेट, ठीक है, इक्यासी दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख। तो पाँच लाख रुपए इन्होंने कमाया कितने दिन में, बीस दिन में। यानी एक मंथ में इनका जो टारगेट रहेगा वो सिर्फ और सिर्फ कितना रहेगा दोस्त, यहाँ पर पाँच लाख टारगेट। अगर ये पाँच लाख के हिसाब से कमाएँ और इनका एक करोड़ का Loss है तो भी आप सोचो इनको कवर करने में हर महीने ये काम करें तब भी जाकर ये एक महीने के हिसाब से सिर्फ और सिर्फ एक साल में साठ लाख ही कमा पाएँगे। एक साल में ये सिर्फ और सिर्फ साठ लाख ही कमा पाएँगे, जिनको इन्होंने गवा दिया है मात्र और मात्र पैंतीस, तीन, तीन महीने में तो इन्होंने पैंतीस लाख गवा दिया है। आप अगर ये गणित देखोगे तो ये जो गणित है ये सिक्सटी लाख प्रॉफिट यही आपको बचा सकता है। आप ये सोचो आज एक करोड़ लगा के कल ही पूरा का पूरा रिकवर कर लोगे, ये पॉसिबल ही नहीं है सर। जो मैं आपको बता रहा हूं ना, इस फंडामेंटल चीज को समझो। बीस लाख कैपिटल डालो, एक महीने में टारगेट करो पांच लाख रुपए का, और ये पांच लाख रुपए तभी आप बना पाओगे जब आप प्रॉपर लर्न करके जाओगे। समझ रहे हो मेरी बात? अगर आप प्रॉपर लर्निंग नहीं लेके जाओगे तो फिर वही आप गलती करोगे, वही गलती आप फिर दोहराओगे और अल्टीमेटली आके आप Loss करोगे और कहोगे कि सौरभ भाई फिर से वही मेरे साथ गलती हो गई। मेरा मोटिव देखिए वीडियो का ये है कि मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि भैया देखिए मार्केट के अंदर Loss सब कोई करता है, है ना, Loss सब कोई करता है, लेकिन Loss के बाद, अरे उल्टा हो गया, Loss के बाद मार्केट के अंदर <clears throat> आपको क्या करना है, Loss के बाद आपको मार्केट के अंदर फिर से तैयारी करके आनी है, फिर से तैयारी करके आनी है कि मैं कैसे बहुत अच्छी तरीके से काम कर सकता हूं। अब आप सोचो, अगर आप थोड़ा सा ना पेशेंसली काम करते हो तो आपका काम बन जाएगा, लेकिन अगर आप बार बार फिर वही गलती करोगे, फिर वही दोहराओगे, तो कभी बात नहीं बनेगा। तो आपका जो भी है, चाहे जो भी Loss कर रहे हैं, चाहे जो भी कर रहे हैं, देखिए IITian Trader हमेशा आपके लिए खड़ा है। Loss रिकवर करने का प्लान आपको बता दिया मैं। अगर किसी को पर्सनली ये चीज़ अच्छी लगी और आप भी इस तरीके से चीज़ें से अवगत होना चाहते हो तो आप सब लोग मुझे अपनी पर्सनल स्टोरी भेज सकते हो, सो that मैं वीडियो बना के आपके Loss रिकवरी का प्लान आपको बता दूं। उसके लिए आप मेरे Telegram को फॉलो कर लें, है ना, Telegram को मेरे फॉलो कर लें, या तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे भेज सकते हो, but Telegram is best. Telegram पे आप मेरा जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है उसको फॉलो कर ले, वहीं पर चैट का ऑप्शन है, आप मुझसे चैट करके अपनी बातें बता सकते हो। Have a great day, thank you.